दोस्तों, क्या आप भी अपने व्हाट्सएप के अंदर स्टेटस प्राइवेसी करना चाहते हैं? आप भी अपने व्हाट्सएप के स्टेटस में स्टेटस प्राइवेसी आप अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि अपने स्टेटस को आप किसे किसे दिखाना चाहते हैं, कैसे आप मैनेज कर सकते हैं, वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर सिखाने वाला हूं कि WhatsApp status का प्राइवेसी हम कैसे अप्लाई करते हैं अपने व्हाट्सएप के अंदर। तो चलो दोस्तों, आज का वीडियो करते हैं स्टार्ट और जान लेते हैं कि आखिरकार हम यहाँ पे स्टेटस प्राइवेसी कैसे अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर अपना व्हाट्सएप ओपन करना है। जैसे आप व्हाट्सएप ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ से आपको स्टेटस में आना है। जैसे आप स्टेटस में आएंगे, यहाँ पे मिलेगा थ्री लकीर, यानी कि आपको थ्री डॉट, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे मिलेगा स्टेटस प्राइवेसी सेटिंग, आपको इस पे क्लिक करना है। और जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने स्टेटस का प्राइवेसी आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि अपने स्टेटस को आप मैनेज कर सकते हैं कि आपका जो यहाँ पे आप स्टेटस अप्लाई करते हैं वो स्टेटस कौन-कौन बंदा देख सकता है या वो स्टेटस कौन-कौन बंदा नहीं देख सकता है। जैसे कि आपके पास दो फ्रेंड हैं और आप इन दोनों फ्रेंड में से एक को आप अपना स्टेटस दिखाना चाहते हैं और दूसरे को अपना स्टेटस नहीं दिखाना चाहते हैं, तो ये आप यहां से मैनेज कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहां पे मिलेगा स्टेटस प्राइवेसी, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा who can see my update, यहाँ पे स्टेटस अपडेट्स। तो यानी कि इसका मतलब ये है कि यहाँ से आप अपने स्टेटस को मैनेज कर सकते हैं कि आपका स्टेटस कौन देख सकता है। तो सबसे पहले मिलेगा माई कॉन्टैक्ट, यानी कि इसका ये मतलब होता है कि अगर आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल फोन के अंदर जितने भी आपके कॉन्टैक्ट, यानी कि आपके मोबाइल फोन के अंदर जितने भी आपके मोबाइल नंबर सेव हैं आपके दोस्तों के, वही लोग आपका स्टेटस देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे देखने को मिलेगा सेकेंड ऑप्शन, यहाँ पे देखने को मिलेगा माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्टेड का ऑप्शन, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आप उन्हें हाइड कर सकते हैं, यानी कि आप जिन्हें अपना स्टेटस नहीं दिखाना चाहते हैं उसे यहाँ से आपको टिक लगाना है। जैसे आप उसे टिक लगा देंगे, यहाँ से आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे आप सही वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इन लोगों को आपका स्टेटस देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि आपका हाइड स्टेटस, यानी कि आपका जो स्टेटस है इन लोगों के लिए हाइड हो जाएगा, ये लोग आपका स्टेटस नहीं देख सकते हैं। उसके बाद यहां से आपको टिक लगा देना है। टिक लगाने के बाद यहां पे मिलेगा ओनली शेयर विथ, यानी कि किसे किसे आप अपना स्टेटस दिखाना चाहते हैं। जैसे आप माई कॉन्टैक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सारे कॉन्टैक्ट को देखने को मिलेगा। यहां से आप चूज कर सकते हैं किसे नहीं दिखाना चाहते हैं और यहां से आप चूज कर सकते हैं कि आप अपना स्टेटस किसे किसे दिखाना चाहते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पे अपना एक फ्रेंड को चूज कर लिया, अभिषेक गुप्ता जो हमारा फ्रेंड है। तो क्या होगा कि अगर आप इसे चूज करेंगे, यहाँ पे टिक लगाएंगे और यहाँ से आप सही वाले ऑप्शन पे टिक करेंगे तो क्या होगा कि आपके उसी एक फ्रेंड को आपका स्टेटस देखने को मिलेगा। तो ऐसे आप अपने मोबाइल फोन के अंदर अपना स्टेटस का प्राइवेसी आप अप्लाई कर सकते हैं और यहां से आपको डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो मैं आशा करूंगा आज आपको पता चल गया होगा कि व्हाट्सएप का स्टेटस प्राइवेसी कैसे अप्लाई करते हैं, कैसे करते हैं।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।